जय हिंद दोस्तों, आज का सेशन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि Insurance companies से रिलेटेड आज हम लोग सीखने वाले हैं schedule first, second, third, fourth और change in reserve for unexpired risk. सब कुछ इसी वीडियो में बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। देखो, मैं आपको बता चुका हूं कि जब कभी भी Insurance companies से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया, और जरूर पूछा जाएगा, चाहे बैंकिंग कंपनी से चाहे इंश्योरेंस कंपनी से, एक तो पूछा ही जाएगा। तो अगर इंश्योरेंस कंपनी का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो REVENUE ACCOUNT ही पूछा जाएगा, 90% इस बात के चांसेस हैं। और REVENUE ACCOUNT में होते हैं चार शेड्यूल, एक शेड्यूल नंबर एक प्रीमियम, शेड्यूल नंबर दो क्लेम्स, शेड्यूल नंबर तीन कमीशन, शेड्यूल नंबर चार ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, और एक होता है change in reserve for unexpired risk. अगर ये पांच वैल्यूज आपको पता है तो भला क्वेश्चन कैसे गलत हो सकता है। और सही तरीके से याद कराने के लिए, समझाने के लिए मैं हूं आपके साथ। तो चलिए बिना किसी विलंब के हम लोग आज सीखते हैं शेड्यूल नंबर एक, दो, तीन और चार। तो ये चार शेड्यूल होते हैं। शेड्यूल नंबर एक premium earned net, schedule number दो claims incurred net, schedule number तीन हमारा होता है आपका शेड्यूल नंबर तीन कमीशन, शेड्यूल नंबर चार ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, साथ में change in reserve for unexpired risk. तो आइए देखते हैं कैसे इसको तैयार किया जाता है। सबसे पहले हम लोग चलेंगे प्रीमियम की तरफ, प्रीमियम अर्न्ड। तो देखिए सबसे पहले हम लोग यहां पर लिखते हैं प्रीमियम रिसीव्ड, अमाउंट के कॉलम में वैल्यू लिख लेंगे, या इसकी जगह लिखा हो premium on premium from direct business, तो भी यही लिखा जाता है। ओके, तो प्रीमियम रिसीव्ड या प्रीमियम फ्रॉम डायरेक्ट बिजनेस यहां पर लिख लिया जाता है। इसके साथ में ऐड करते हैं प्रीमियम ऑन रीइंश्योरेंस एक्सेप्टेड। अगर प्रीमियम ऑन रीइंश्योरेंस एक्सेप्टेड है तो वो भी ऐड होगा, या प्रीमियम ऑन रीइंश्योरेंस एक्सेप्टेड को दूसरे तरीके से लिखता है premium on reinsurance received तो भी ऐड किया जाएगा, चाहे एक्सेप्टेड हो चाहे रिसीव्ड, एक ही बात होती है भाई, मैंने प्राप्त किया, मैंने स्वीकार किया, क्या अंतर है। ओके, तो ये सभी वैल्यूज जो भी मुझे इसमें से मिलेगी मैं उसको ऐड करता रहूँगा, ठीक है ना, और इसका टोटल हो जाएगा। लेस क्या किया जाता है, यहाँ से अगर लिखा हो क्वेश्चन के अंदर केवल, इस बात को ध्यान रखना, अगर केवल री इंश्योरेंस लिखा हुआ है, री इंश्योरेंस, केवल री इंश्योरेंस लिखा है, तो इस री इंश्योरेंस को री इंश्योरेंस प्रीमियम सीडेड माना जाता है। बहुत याद रखना, बहुत याद रखना, अगर क्वेश्चन के अंदर केवल लिखा हो री इंश्योरेंस, इसका मतलब है ये री इंश्योरेंस प्रीमियम सीडेड है या प्रीमियम और री इंश्योरेंस सीडेड है। ओके, री इंश्योरेंस मिलेगा तो लेस किया जाएगा। या फिर लिखा हो री इंश्योरेंस प्रीमियम सीडेड तो भी लेस किया जाएगा। ओके, बात क्लियर है? हाँ जी सर क्लियर है। फिर लेस करके जो वैल्यू आएगी उसको लिख लेंगे। इसके साथ में ऐड करेंगे आउटस्टैंडिंग, ओएस मतलब outstanding premium end of the year, वर्ष के अंत में जितना प्रीमियम हमारा आउटस्टैंडिंग है उसको इसके साथ ऐड करेंगे और लेस क्या करेंगे, less outstanding premium beginning of the year, beginning of the year less करेंगे, जो वैल्यू आएगी ये प्रीमियम अर्न्ड हो जाएगा नेट। ठीक है ना, ये वैल्यू जो निकल के आएगी वो क्या हो जाएगी, प्रीमियम अर्न्ड नेट। अब आपको ये फॉर्मेट याद रखना है, तो याद कुछ रखना ही नहीं है ज्यादा। प्रीमियम रिसीव्ड होता है और री इंश्योरेंस प्रीमियम एक्सेप्टेड ऐड होता है, री इंश्योरेंस प्रीमियम सीडेड लेस होता है। क्वेश्चन के अंदर केवल री इंश्योरेंस लिखा हो तो वो री इंश्योरेंस प्रीमियम सीडेड होता है, ये याद रखना, बहुत गलती होगी, ये बहुत गलती। री इंश्योरेंस सीडेड क्या, री इंश्योरेंस केवल लिखा हो तो क्या माना जाएगा, प्रीमियम और री इंश्योरेंस सीडेड। ओके, और end of the out outstanding end of the year add होगा, outstanding beginning of the year less होगा। ओके, क्यों होगा, इसके पीछे की कहानी बहुत लंबी है, ठीक है, तो उसको फिर समझाऊँगा किसी दिन, अगले, अगले वीडियो में किसी समझाऊँगा चल करके। आज हमको ये चार कवर करने हैं, वो भी कम समय में। दूसरे नंबर पे आते हैं क्लेम्स। तो क्लेम्स में जब आएँगे तो क्या होता है, सबसे पहले लिखेंगे क्लेम्स पेड। ओके, और ये कैसे, डायरेक्ट business. Claims paid लिखा हो, claims paid from direct business लिखा हो, कुछ भी, वो सब यहाँ पर लिख लेंगे। ओके, अब देखो ऐड क्या क्या होगा, ऐड क्या क्या होगा। मैं किताब से हट करके थोड़ा फॉर्मेट बता रहा हूं, वहां एक वैल्यू ऐड, फिर लेस, फिर ऐड, फिर लेस, फिर ऐड, फिर लेस चल रही है। मैं बता रहा हूं एक साथ की क्या क्या ऐड होगा, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले क्या ऐड कर, क्या क्या ऐड करेंगे, legal expenses related to claim add होंगे। उसके साथ ही साथ सर्वे एक्सपेंसेस, केवल सर्वे एक्सपेंस लिखा हो या रिलेटेड टू क्लेम लिखा हो, रिलेटेड टू क्लेम, दोनों ही सिचुएशन में ऐड ही होगा। ओके, और क्या क्या आएगा यहां पर, तो outstanding claims, outstanding claims end of the year, वर्ष के अंत में जितना आउटस्टैंडिंग क्लेम होगा वो सब ऐड हो जाएगा। और क्या ऐड होगा, claims intimated but not accepted, ये भी ऐड होगा। क्या आप कह रहा है बट नॉट एक्सेप्टेड सर, और आप ऐड कर रहे हैं? अरे इंटीमेशन तो हो गया, मुझे पता तो चल गया, मुझे पता चल गया है एज ए कंपनी, तो मैं सर्वे करवाऊंगा, उसके बाद देखूंगा अगर एक्सेप्ट करने वाला है तो एक्सेप्ट करूंगा। ओके, कन्वेंशन ऑफ कंजर्वेशन क्या कहती है, अगर लॉस आपको पता चलता है कि लॉस हो रहा है तो उसको लॉस मान लो, उसको प्रॉफिट ना मानो। तो इस वजह से इंटीमेटेड हो गया तो एक्सेप्ट करो या ना करो, ऐड हो जाएगा। और क्या ऐड होगा, claims on reinsurance accepted, reinsurance के क्लेम जितने मैंने एक्सेप्ट किए वो सब ऐड हो जाएंगे। ओके, बात क्लियर हो गई? हाँ जी सर क्लियर हो गई। ये सब जोड़ देंगे, इसमें से लेस होगा क्या क्या, क्लेम्स ऑन रीइंश्योरेंस सीडेड। अगर मैंने एज ए कंपनी किसी से अपना बीमा लिया, दोबारा बीमा ले लिया था और उससे अब हमें रिकवर वापस ले लेना है, क्लेम हुआ मैं उससे वापस लूंगा, तो क्या करूंगा, यहां लेस कर दूंगा। फिर लेस क्या होगा, री इंश्योरेंस रिकवरी, ये ध्यान दीजिएगा, इंश्योरेंस रिकवरीज। क्वेश्चन के अंदर केवल लिख के आए री इंश्योरेंस रिकवरीज, आपको पता होना चाहिए रिलेटेड टू क्लेम, चाहे कहे रिलेटेड टू क्लेम और नॉट। यहाँ कहा गया हो कि ये क्लेम से संबंधित है या ना कहा गया हो, आपको पता होना चाहिए ये क्लेम से ही रिलेटेड होता है, ये क्लेम से ही रिलेटेड होता है। इस वजह से इसको मैं क्या करूँगा, लेस करूँगा। क्यों लेस कर रहा हूं, क्यों ऐड कर रहा हूं, मुझे खुद अच्छा नहीं लग रहा कि मैं आपको सिर्फ ये फॉर्मेट बताता हुआ चलूं, तो टाइम बढ़ेगा तो बढ़ने दो, लेकिन मैं बताऊंगा, समझना न समझना आपके ऊपर। देखो ये सब क्यों ऐड करूंगा, क्लेम्स मैंने तो पे किया किया, साथ में कुछ लीगल एक्सपेंसेस किए। क्लेम सामने वाले ने मुझे बताया था इतना नुकसान हुआ, मैंने अपने सुपरवाइजर्स कुछ वहां भेजे कि जाओ भाई देख करके आओ, इंस्पेक्शन करो कि लॉस हुआ कि नहीं हुआ। वो लोग इंस्पेक्शन करके आए, बताए लॉस हुआ, तो लॉस तो मैं दे, मुझे देना ही पड़ेगा, उनके इंस्पेक्शन का चार्ज उनको अलग से देना पड़ेगा, तो लीगल एक्सपेंस तो बढ़ जाएगा ना क्लेम। सर्वे एक्सपेंस उनको भेजा मैंने पता कराने के लिए, survey expense, outstanding claim end of the year, ऐसे क्लेम जो मेरे ऊपर हो चुके हैं लेकिन मैं पे नहीं कर पाया हूं, तो अगले वर्ष पे करना पड़ेगा ना, इस वजह से ऐड कर दो, ठीक है ना। Claims intimated but not accepted, मुझे पता चल, मैंने बीमा लिया था, मुझे पता चल गया है कि क्लेम हो गया, मुझे देना पड़ेगा, नुकसान हो चुका है, मैंने अभी एक्सेप्ट नहीं किया है, तो क्या मुझे देना नहीं पड़ेगा क्लेम? देना पड़ेगा ना, इस वजह से ऐड करूंगा। लेस ऐड करूंगा क्लेम्स ऑन री इंश्योरेंस एक्सेप्टेड, किसी बीमा कंपनी से मैंने री इंश्योरेंस एक्सेप्ट किया तो अब उसके यहाँ लॉस हुआ तो क्लेम मुझे देना पड़ेगा, इस वजह से मेरा क्लेम और बढ़ जाएगा। ओके, समझ आ रहा है? ऐसे ही क्लेम्स और री इंश्योरेंस सीडेड, मैंने किसी का बीमा लिया हुआ था और उस बीमे का कुछ हिस्सा किसी और को बेच दिया था, अब क्लेम मेरे पास आया तो मैं उससे कुछ वापस ले लूंगा ना, पूरा क्लेम मैं थोड़े दूंगा, उससे भी तो लूंगा, तो वो मेरा क्लेम कम हो जाएगा, इस वजह से लेस कर रहा हूं। री इंश्योरेंस रिकवरी सेम वही बात है, जो यहां पर ये बात सीडेड वाली है वही रिकवरीज की बात है। मैंने किसी और से रिकवर करके किसी और को दे दिया तो मेरे पास से क्या गया, इस वजह से यहां लेस कर रहा हूं। And last point, outstanding claims beginning of the year, beginning of the year, ऐसा करने पर यहां जो वैल्यू आएगी वो क्लेम्स पेड और इनकर्ड नेट आ जाएगी। ओके, अगर ऐसा कर पाए पता चल जाएगा क्लेम्स क्या है। अब चलेंगे हम लोग शेड्यूल नंबर तीन कमीशन की ओर। कमीशन बहुत आसान होता है, यहां पर सीधे लिखो कमीशन, सबसे आसान यही होता है। कमीशन पेड ऐड करो commission on reinsurance एक्सेप्टेड, इसको ऐड कर लो। क्यों ऐड कर लो? अरे किस, देखो एक तो मैंने डायरेक्ट अपने यहाँ जो मुझे मिला प्रीमियम उस पर मैंने कमीशन पे किया, वो तो किया ही किया। री इंश्योरेंस मैंने एक्सेप्ट किया, क्या किया देखो, री इंश्योरेंस एक्सेप्टेड, मैंने री इंश्योरेंस एक्सेप्ट किया, किसी ने मुझसे बीमा करा लिया दोबारा, मैंने एक्सेप्ट कर लिया, तो क्या हो गया, री इंश्योरेंस एक्सेप्टेड। तो जो प्रीमियम मैंने एक्सेप्ट करी उस पर कमीशन उसको देना पड़ेगा मुझे कि नहीं देना पड़ेगा? तो क्या है, कमीशन और री इंश्योरेंस एक्सेप्टेड ऑलवेज ऐड होगा। लेस क्या होगा, कमीशन ऑन री इंश्योरेंस सीडेड, बस ये नेट कमीशन पेड आ जाएगा, कमीशन पेड आ जाएगा। कमीशन और री इंश्योरेंस सीडेड, मैंने बीमा बेचा, फिर उस बेचे गए बीमे में से कुछ हिस्सा मैंने किसी और को बेच दिया, मतलब प्रीमियम किसी और को दे दिया, तो उस बीमा कंपनी से मैं कमीशन ले लूँगा ना अपना, तो वो तो कमीशन मैं यहाँ दिखा चुका हूँ कि मैं पे कर चुका हूँ, अब क्या करूँ, तो यहाँ घटा दो, बात बराबर हो जाएगी। इस वजह से कमीशन और री इंश्योरेंस एक्सेप्टेड ऐड होगा, कमीशन और री इंश्योरेंस सीडेड लेस होगा। अब चलो ऑपरेटिंग पर, ऑपरेटिंग में क्या क्या खर्च होता है, तो देखो मैनेजमेंट एक्सपेंसेस यहां आते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस यहां आते हैं, डेप्रीशिएशन यहां आता है, सैलरी यहां आता है, जनरल एक्सपेंसेस यहां आते हैं, बैड डेब्ट्स, बैड डेब्ट्स यहां आता है, loss on sale of motor car यहां आता है, legal expenses not related to claim यहां आता है। वैसे तो रिलेटेड टू क्लेम यहां, लेकिन नहीं है तो यहां, ठीक है ना। पोस्टेज एंड टेलीग्राम यहां आता है, ठीक है ना। स्टेशनरी यहां आता है, टेलीफोन यहां आता है, ठीक। देखो ये सब कौन से खर्चे हैं, ये वो खर्चे हैं जिनको करने पर ही व्यवसाय हमारा संचालित होता रहेगा। ओके, इंश्योरेंस ऑफ बिल्डिंग, ये सब कहाँ आएगा? यहीं आएगा। बात समझ में आ रही है आपको? हाँ सर आ रही है। इसको जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस नेट। बात क्लियर? हाँ जी क्लियर। मैं आपको बोल रहा था ना उधर कि आपको हमेशा परेशान करेगी सिर्फ एक वैल्यू, वो है री इंश्योरेंस। क्यों? देखो री इंश्योरेंस इधर भी आया, री इंश्योरेंस इधर भी आया, री इंश्योरेंस इधर भी आया। एक कॉमन बात बता रहा हूं ना, एक बार में मैंने क्या कहा था, मैं एक पूरी कहानी बनाता हूं, उसमें कुछ पॉइंट्स पर ही कंसंट्रेट करता हूं। मेरी इस पूरी कहानी में एक ही विलन है, वो कौन है? री इंश्योरेंस। वही परेशान कर रहा है हमेशा। कभी प्रीमियम में घुस जा रहा है, कभी क्लेम में आ जा रहा है, कभी कमीशन में चला जा रहा है, कभी एक्सेप्टेड है, कभी सीडेड है, कभी इंटीमेटेड है। क्या मतलब है, समझ नहीं आ रहा है। तो मैं समझाता हूं, चाहे प्रीमियम में हो, चाहे क्लेम में हो, चाहे कमीशन में हो, अगर री इंश्योरेंस एक्सेप्टेड की बात कह दे, आगे एक्सेप्टेड मिल जाए तो ऐड होता है, सीडेड मिल जाए तो लेस होता है। आओ देखो, एक्सेप्टेड, ये देखो क्या लिखा, ऐड, सीडेड, ये देखो क्या लिखा, लेस, री प्रीमियम और री इंश्योरेंस एक्सेप्टेड ऐड हो गया, प्रीमियम और री इंश्योरेंस रिसीव्ड ऐड हो गया, प्रीमियम री इंश्योरेंस सीडेड लेस हो गया। ओके, इधर आओ, क्लेम्स, क्लेम्स ऑन, देखो क्लेम्स ऑन क्लेम्स, ये देखो ऑन री इंश्योरेंस एक्सेप्टेड ऐड हो गया, ठीक है, सीडेड लेस हो गया, एक्सेप्टेड ऐड सीडेड लेस, ये देखो एक्सेप्टेड क्या हो गया, ऐड हो गया, ये देखो सीडेड क्या हुआ, लेस हो गया। अब तो प्रॉब्लम ही नहीं रह गई, समस्या तो यही देता है ना, और तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं आती है। हाँ जी सर, अभी तो क्लियर हो गया, अब नहीं भूलेंगे। लास्ट पॉइंट बच्चा समझ लो, वो क्या है, वो समझना है तुमको, change in reserve for unexpired risk. IRDA की सेक्शन 64 के क्लास सेकंड में कहा गया कि प्रत्येक बीमा कंपनी, प्रत्येक जनरल इंश्योरेंस कंपनी, अगर वो फायर इंश्योरेंस कंपनी है या फिर मैरीन इंश्योरेंस कंपनी है या फिर एक्सीडेंट इंश्योरेंस कंपनी है, उसको अपने यहाँ नेट प्रीमियम का एक रिजर्व बनाना होता है प्रत्येक वर्ष। कितना? In case of fire insurance and accident insurance, reserve can be maintain 50% of net premium, and in case of marine insurance reserve can be maintain up to 100% of the premium. Okay, अगर फायर इंश्योरेंस और एक्सीडेंट इंश्योरेंस की बात करेंगे तो नेट प्रीमियम का 50% का रिजर्व बनाना होगा, और अगर मैरीन इंश्योरेंस की बात करेंगे तो यहां पर नेट प्रीमियम के 100% का रिजर्व बनाना होगा। ओके, तो अगर प्रीमियम का 100% हम रिजर्व बना देंगे तो व्यवसाय कैसे करेंगे?
अरे समझे नहीं यार, मैं क्या कह रहा हूं, चेंज इन रिजर्व फॉर, मुझे चेंज कर देना है। अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो रहा है ना तो उसको चेंज करके उतना उसके बराबर का लेवल कर देना, बस आपको पूरा नहीं बना लेना है, उसके लेवल का कर देना है। मान लीजिए करंट ईयर का प्रोविजन है आपका अनएक्सपायर्ड रिस्क का नब्बे लाख रुपए, और इसी वर्ष में इस बार आपकी जो प्रीमियम नेट है वो है एक करोड़ रुपए। अब इस सिचुएशन में देखो हमें क्या करना है, यहाँ पर change in reserve for unexpired risk देखना है। तो नब्बे और एक करोड़ के बीच का जो डिफरेंस है दस लाख रुपए, केवल वही आपको प्रोविजन करना है, पूरी वैल्यू प्रोविजन करके नहीं रोक लेनी है। अगर पूरी वैल्यू रोक लेंगे तो बिजनेस फिर कैसे करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा कैसे इसका CALCULATION किया जाएगा। हमेशा याद रखिएगा, जब हम लोग करेंगे change in reserve for unexpired risk, unexpired risk, तो यहां आपको ध्यान रखना है कैसे करेंगे हम लोग। सबसे पहले ओपनिंग बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस, यहां जितना आपका ओपनिंग बैलेंस होगा उसको यहां पर ले लेंगे और यहां से माइनस करेंगे current year provision, current year provision. आप यही करिएगा, बुक में अगर देखेंगे तो दो तरीके से लिखा है, एक जगह लिखा है current year provision minus opening balance, फिर लिखा है opening balance minus current year provision. मतलब जो वैल्यू बड़ी हो उसके आधार पर प्रोविजन करो, लेकिन ऐसा नहीं करना है, आपको सिर्फ इसी तरीके से रहना है। कैसे? जैसे मान लो ओपनिंग बैलेंस है आपका नब्बे लाख रुपए और इस वर्ष की प्रीमियम है आपकी एक crore in case of fire insurance. अब फायर INSURANCE की कंडीशन में नेट प्रीमियम का फिफ्टी परसेंट रिजर्व करेंगे तो वो आएगा पचास लाख रुपए। तो यहां पर नब्बे लाख से हम पचास लाख माइनस करेंगे तो हमारा चालीस लाख रुपए सरप्लस में बचेगा और इसको फॉर्मेट में अपने हम लोग चालीस लाख प्लस में दिखा लेंगे। लेकिन अगर यही सेम सिचुएशन हमारी मैरीन INSURANCE में आ जाए तो वहां नब्बे लाख रुपए हम ये वाले तो लिखेंगे लिखेंगे ऐसे ही लिखेंगे, ये नब्बे लाख तो हमारे ऐसे ही रहेंगे, लेकिन मैरीन INSURANCE में हंड्रेड परसेंट का प्रीमियम किया जाता है। अब जब हम एक करोड़ का हंड्रेड परसेंट प्रीमियम करेंगे तो वो वैल्यू आएगी हमारी एक करोड़ रुपए। अब एक करोड़ रुपए आएगी तो यहां जब माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, दस लाख रुपए हमारा माइनस में वैल्यू आ जाएगी। बस आपको ये ध्यान रखना है। तो हमेशा opening balance minus current year provision ही करेंगे, कोई भी सिचुएशन आ जाए हमारे पास। अगर ऐसे वैल्यू प्लस में बच रही है तो प्लस की लिख लेंगे, माइनस में चले जा रहे हैं तो माइनस में लिख लेंगे। ध्यान दीजिएगा, फायर INSURANCE और एक्सीडेंट INSURANCE, इन दोनों ही कंडीशन में नेट प्रीमियम का फिफ्टी परसेंट का रिजर्व हम करंट ईयर में बनाते हैं। लेकिन अगर मैरीन INSURANCE है तो नेट प्रीमियम का हंड्रेड परसेंट रिजर्व बनाया जाता है।
हाँ, additional reserve for unexpired risk question में जैसा बोला गया हो केवल उतना ही करेंगे, अगर नहीं बोला गया तो नहीं करेंगे। अगर बताया गया है कि एक परसेंट बढ़ा दो, दो परसेंट बढ़ा दो, दस परसेंट बढ़ा दो, बीस परसेंट कर लो, जैसा कहा गया हो वैसा ही करेंगे। लेकिन अगर change in reserve for unexpired risk कहा गया हो या ना कहा गया हो, दोनों ही सिचुएशन में हम करेंगे ही करेंगे और फिक्स है कि इतना ही करेंगे। फायर और एक्सीडेंट में फिफ्टी परसेंट और मैरीन की कंडीशन में hundred percent of net premium. तो उम्मीद है आपको अगर ये फॉर्मेट समझ में आ गया है पूरा तो कोई भी क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होगा Insurance companies में। और अगर अच्छा लगा ये वीडियो तो लाइक और कमेंट तो करिएगा करिएगा, साथ ही साथ इसको शेयर जरूर कर देना अपने उन दोस्तों के साथ जो Insurance companies मतलब CorporateAccounting को अपने सिलेबस में पढ़ रहे हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में, फॉर्मेट देखेंगे वहां पर REVENUE ACCOUNT का कैसे तैयार किया जाता है। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।